नमस्कार दोस्तों, आज अपन डिस्कशन करेंगे IBN KHALDUN के बारे में। IBN KHALDUN बहुत ही अच्छे दार्शनिक थे हिस्ट्रियो Historiography के अंदर और हिस्ट्री के बहुत ही अच्छे एक तरीके से जानकार थे, दार्शनिक थे। इनके बारे में एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लेंगे ताकि आपकी नॉलेज में कुछ वृद्धि हो सके और असिस्टेंट प्रोफेसर और नेट जेआरएफ जो एग्जाम होता है हिस्ट्री का, उसमें काफ़ी काम में आएगा ये। देखते हैं शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, ये इनकी फ़ोटो भी है। IBN KHALDUN सभी सामाजिक वैज्ञानिकों के शेख कहे जाते हैं। सामाजिक जितने भी वैज्ञानिक थे उन सब के शेख कहते हैं इनको ना। वे पहले सोशल वैज्ञानिक और पहले इतिहास के दार्शनिक माने जाते हैं। ये पहले सोशल वैज्ञानिक और दार्शनिक भी माने जाते हैं। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, IBN KHALDUN is the sheikh of the all social scientist. He was a philosopher of history and the first social scientist. पहले सोशल साइंटिस्ट इनको माना जाता है। आगे देखते हैं इनका इतिहास। तो इनका इतिहास देखते हैं IBN KHALDUN का। IBN KHALDUN जो कि है 1332 से लेके 1406 तक इनका इतिहास अपन मान सकते हैं। आगे लिखा हुआ है, थोड़ा मैं इसको और छोटा कर लेता हूँ, स्मॉल साइज का, ठीक है। इब्न, देखो IBN KHALDUN सभी सामाजिक वैज्ञानिकों के शेख कहे जाते हैं। वे पहले इतिहास के दार्शनिक और पहले सोशल वैज्ञानिक माने जाते हैं। वे पहले ऐसे इस्लामी विचारक थे जिन्होंने प्रयोगात्मक नॉर्मेटिव थ्योरी पर बल दिया। IBN KHALDUN ने सोशल साइंस के तीन अहम योगदान दिए। इन्होंने प्रयोगात्मक तथ्यों के महत्व पर बल दिया, परिवर्तन के एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया और परिवर्तन के संचालक के तौर पर आदिवासी एकजुटता की पहचान की। आज मुसलमानों को ऐसे सोशल साइंटिस्टों की ज़रूरत है जो मुस्लिम दुनिया में सुशासन ला सके। पिछले साल इस्तानबुल में आ, मैंने एक कॉन्फ्रेंस में IBN KHALDUN का व्याख्यान दिया था और लोगों ने जब इस पर रुचि दिखाई तो बेहद, मतलब ये किसी राइटर के बता रहा है अपना कि उन्होंने व्याख्यान दिया तो मुझे हैरानी भी हुई और खुशी भी। इसे पुनर्जीवित करने के लिए मैंने बहुत से सम्मेलनों में भाग लिया और सामाजिक विज्ञान और कला दुनिया दृष्टिकोण का निर्माण किया। ये किसी के बारे में है। तो मेनली जो इसका डिस्क्रिप्शन है वो इतना ही है कि भाई ये सामाजिक वैज्ञानिकों के शेख कहे जाते हैं। ये ट्यूनीशिया जो कंट्री है, जो एक तरीके से कॉन्टिनेंट, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में है, वहाँ के बारे में है। साम्राज्यों के उदय होने और साम्राज्यों के अस्त होने पर बेस्ड इनका पूरा कॉन्सेप्ट है। I hope आपको थोड़ा बहुत इनके बारे में मिलेगा और भी एक वीडियो आगे बना देंगे। धन्यवाद।